कोरोना, नखली गौड, नखली जाती, सच्चा कोरोना कोरोना के वारे में आज की डेट में एक छोटा बच्चा भी मुझसे बहतर जान गई रखता है, मुझसे जादा जान गई रखता है इसका प्रचार प्रचार जितनी तेजी से पूरी दुनिया में हुआ, जितना इसका फैलाब हुआ, वो अपने आप में आज के समय में देखने लायक है क्योंकि जानकारी बहुत तेजी से फैलती है, पहुंसती है और अगर जानकारी जान पर पड़ी हो, जान बचाने पर पड़ी हो, जान पर आन पड़ी हो, फिर तो कहने ही क्या वो सुपरसोनिक स्पीट से आवाज की गती से भी तेज पहुशती है लोगों के पास तक मगर कारोना इतना खराब नहीं है, जतना उसको घोशत किया गया है, कारोना अच्छा है जो मच्चू है, मिर्टू है, डैठ है, वो सबी को आनी है, जब भी किसी जीव का बर्थ होता है, जनम होता है तो उसके साथ उसके software में उसकी मिर्टू की भी एक file होती है मच्चो की death की भी एक file होती है अगर prakartik death होती है तो natural रूप से वो आगे बढ़ती है और धीद्रे कमजर होके मिर्टू को प्राप्त होती है और अगर एप्राकartik यानि unnatural होती है तो वो natural मौत के बजाए कभी भी किसी भी समय मारा जा सकता है मर सकता है मिर्टू को प्राप्त हो सकता है ये हेतु गात पे यानि cause and genesis पे depend करता है क्या कारण बने उसके क्या नहीं बने ये भगवान बुद्ध ने बहुत अच्छी तरह से मच्चू के वारे में मिर्टू के वारे में बताया हुआ कॉरोना क्यूं अच्छा है कॉरोना इसलिए अच्छा है कि कॉरोना किसी बीजा को किसी बाउंडरी को किसी देश को किसी कंट्री को नहीं मानता जैसे मनुस्य ने बहुत सारी बाउंडीज और बहुत सारे बीजा बहुत सारे लोगों से मिलने की रोकने के बाट लिये हैं छोटे-छोटे हिस्से कर दी है पुरी दुनिया के और वो बहुत जादा वन भेद यानि की जो रंग का भेद है इसको वंड भेद बोलते हैं रंग भेद या भारत की इंदर तो सबसे ज़्यादा जो विश अनू है वो है जाती भेद है या अमीर गरीब का भेद है छोटे बड़े का है काले गोरे का है पड़े लेखे का है अनपड़ का है कमजोर का है ताकतवर का है ये बहुत सारे भेद मनुस्य ने खुद ही अपने आप डवलब किये हैं कॉरोना ने इन में कोई भेदभाब नहीं किया वो सब के लिए समान रूप से आता है समान रूप से अपना डवलोमेंट करता है समान रूप से अपनी ताकत को लगाता है उसके लिए मनुस्य मनुस्य है मानव मानव एक समान करोना की यही पैचान और मानव मानव एक समान यही भगवान बुद्ध ने कहा है सभी के लिए करोना है चाहे वो मानव किसी भी देश का हो किसी भी जाती वर्ग धरम का हो छोटा हो, बड़ा हो, अमीर हो, गरीब हो काला हो, गोरा हो, नाटा हो, लंबा हो, पतला हो, पहाल पे रहने वाला हो, समुन्द में रहने वाला हो, समतल में रहने वाला हो, पठार पे रहने वाला हो, रेगिस्तान में रहने वाला हो, किसी भी भासा का हो, किसी भी तरह से, सभी मनुस्य को बरावर मानते हुए, उन्हो तो विसका अणू है छोटा सा कोरोना, ये कोरोना बड़े कमाल का है, ये किसी भी गौड से नहीं डरता, सारे गौड इससे डरते हैं, जितने भी दुनिया में गौड हैं, सब बॉकलाए हुए हैं, सब ने अपने दरवाजे बंद कर ली हैं, कुछ जो गौड हैं, उन्होंनो तो अपने मुखे उपर मास्क भी लगा लिये हैं, यानि कि गौड से बड़ा अगर है, तो वो वाइरस है, विस अनू है, जो इस समय पूरी दुनिया को तहसत में रखता है, जितने भी गौड के दरवार थे, या गौड की लिलाए थी, गौड का मंचन था, गौड की असे तो गौड भी गायब हो गए, अपनी जान बचाने के लिए, अपने दरवाजे बंद कर लिए, तो ये बात तैय हो गई, कोरोणा ना ये सिद्ध कर दिया, कि गौड जो बना है, वो मनुस्य ने बनाया है, अगर गौड ने सब बनाये होते, तो वाइरस भी गौड नहीं ब जो कम पड़र लिखे लोग हैं, जो कम जानते हैं, कम जानकार हैं, जिनकी जानकरी कम हैं, उनको ऐसा लगता है कि गौड कोई natural चीज है, क्योंकि जानवरों को कभी गौड की आवश्कता नहीं पड़ती, वो कभी किसी गौड की स्थल्पे या गौड के किसी प्लेस पे नह नहीं वो कोई वर्शिब करते हैं, नहीं पुज़ा बार्ट करते हैं, नहीं कोई साहित्य परते हैं, बड़े मस्त रहते हैं, बड़े सुस्त रहते हैं. कोरोना एक बात स्पष्ट कहता है कि जो जानकारी है वो प्रधान है यानि कोरोना डरता किसे है जानकारी से पैया से, समझ से, विजडम से कोरोना कहता है कि मुझे अगर सबसे ज़्यादा डर लगता है तो वो जानकारी से लगता है अगर आप मेरे वारे में जानकारी हासिल कर लोगे कि मैं कैसे कैसे काम करता हूँ क्या मेरा आना जाना है क्या मेरा समय है क्या त्रियकलाप है और मैं कैसे मरता हूँ तो मैं मारा जा सकता हूँ भाई चारे से, प्रेम से, प्रकती से मैं मारा जाता हूँ मैं खत्म हो जाता हूँ, मैं दुबारा नहीं आता क्योंकि इंसान इंसान की मदद करता है, जानकारी करता है तो फिर वाइरस करोना कमजूर पड़ता है वो कहता है कि अगर आप जी भत्तिया करोगे तो मैं आउंगा अगर आप गंदगी रखोगे तो मैं आऊँगा अगर आप लोगों को अनपड रखोगे लोगों को जानवरों जैसी स्थिती में रखोगे तो मैं बार बार आऊँगा और उग्डू रूप में आऊँगा वो कहता है कि अगर आप प्राकर्टिक नियम नहीं मानोगे तो मैं हमेशा रहूंगा, बार बार रहूंगा अगर आप प्राकर्टिक नियम मानोगे तो मैं फिर जाऊंगा, कभी नहीं आऊंगा आप अगर नैचुरल रूल्स को फॉलो करोगे जो प्रख्रतु ने दिये हैं, मनुस्य के लिए जिसको धम कहते हैं, फिर मैं नहीं आउमगा लोटके, ये कोरोना कहता है, तो कोरोना अच्छा है, ख़राब है, basically कोरोना मनुस्य के लिए नहीं बना, जानवर में ये रहता है मगर मनुस्य ने जो धम का कम है जो कर्मा है जिसको नैच्रल रून बोलते हैं वो तोड़ा उन जानवरों को मारा उन जानवरों को बहुत बहशी तरीके से काट कर खाया जो प्रकृती का बहुत ज़्यादा अंग हैं अभिनंग हैं और प्रकृती को लगाता साहेता करते हैं प्रकृती अपनी ताकत दिखाते हुए उस वाइरस को डवलप करके और उनके मारने वाले लोगों तक पहुँचा देती है ये वाइरस बहुत बार बीज़ीज में आते हैं जो जितने भी वाइरस हैं उनका कारण गंदगी और अनपरता और प्रकृतिक नियमों का जो वरोध है तभी वाइरस पनपता है वरना मनुष से पांच करोड साल से डवलप हो रहा है और बन रहा है आज तक ऐसी स्थिति नहीं आती पूरी दुनिया एक साथ बंद होने के कगार पर आ जाए इसलिए प्रकृति का सम्वान करें नेचर का सम्वान करें भगवान बुद्ध ने जो नैच्रल रूस बताए हैं प्रकृतिक रूस बताए हैं उन्हें एक बार देख जरूर ले उनके अंदर पानाती पाता वेर मनी है यानि के हत्या नहीं करेंगे ऐसी आप प्रतिग्या करते हैं वरत रहेंगे चोरी नहीं करेंगे उसमें जूट नहीं बोलेंगे आप वेवचार नहीं करेंगे और कोई नशा पता नहीं करेंगे ये बेसिक पांच रूल हैं, इनको फॉलो करेंगे तो वाइरस आपसे दूर रहेगा, वाइरस कर भी डबला पी नहीं होगा, वो आपको परिशान नहीं करना चाहेता, आप भी उसको परिशान मत कीजिए, धन्यवाद नमक कार, जब तक कॉरोना वाइरस रहेगा या उसकी संभावना है, आपने एक दूसरे का अभी बादन नमक कार करके करना है, ये बुद्ध की समय का ओरिजिनल शब्द है, नमक कार जो बाद में नमशकार में बदल दिया गया, और संसकाइब भासा में नमस थे बूलते हैं, बुद्ध की बहुत सारी मुद्राएं हैं, जो अंजली करणियों या जो करवद के रूप में आती हैं, फोल्ड धेंड के रूप में आती हैं, ये सेफ हैं आज के समय में और तब भी जब कभी वाइरल लिशीज हो या किसी को सर्दी जुखाम हो, घर में आते जाते समय सब भी बच्चों को नमककार करें, मेरा भी कोरोना के समय आपको नमककार, धन्यवाद आज सता हैं, सब्सक्राइबे जयुखामा जयुखामा फिक की रूप के समय तीनो नलेु ऑछाएं डखामा आट मां आते द्ब कार्गोंस 15eres स्चनावेद और ताल्यों सेंग्यॉ